हेलो एब्रिवान मैं हूँ राधा मेरे चैनल राधा सुआदा में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं लेके आएं बहुत ही स्पेशल रेसिप्पी यह है एगलेस चेकरबोर्ट कुकीज इस कुकीज को बनाना बहुत ईजी है और यह देखने में बहुत ज़्यादा सुन्दर लगता है बच्चों को यह कुकीज बहुत ज़्यादा पसंद आता है तो आप इसे जरूर ट्राइ करें तो चलिए फ्रेंड्स बनाना सुरू करते हैं एगले स्टेकर बोर्ट कूकीज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल पे ने हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकुन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे लेटिस वीडियो का नोटिपिकेशन मिलता रहें इस कूकीज को बनाने के लिए मैंने यहाप एक बाउल लिया है इसमें हम बटर डालेंगे मैंने यहापे 100 ग्राम का बटर लिया है इसमें हम आधा से थोड़ा से जादा डाल देंगे लगबग 60 ग्राम क अधा सब्सक्राइब लिया है तो आप इसमें एक से दो चमच मिल्क भी आड़ कर सकते हैं मैं यहापे लगबग 1-2 चमच मिल्क करोंगी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिल्क डालने से बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है यहापे देखे बटर और गी को मैंने लगबग 2-3 मिनट अच्छे से फैट लिया और यह बिल्कुर क्रीम सा हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे लगबग आधी छोटी चमच बैनिला एसेंस और फिर से हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेनिला एसेंस मिक्स करने के बाद हम बटर को इस तरह से एक जगापर कलेक्ट कर लीए और अब हम इसमें डालेंगे मैदा मैंने हापे दो कप मैदा लिया है आप चाहें तो इसके जगह पर आटा का भी उस कर सकते हैं और यहां पर मैदा को पहले से ही छान लिया है और अब हम इसमें डालेंगे एक चोटी चमच बेकिंग पाउडर और अब हम सभी जोगो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप इसे हाथ से मिक्स करें हमें इसे Evans कर लिया और यह इस तरह से क्रमबल जैसा हो चुका है अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूद आण्ट करके इसका एक डोबना लें डोइघ को बिल्कुल भी गिला ना करें इसे हमें 2行 साइट करें जैंने कि एक पार्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा पिंक फूट कलर मैं यहां पर लिक्वीड कलर का यूज कर रही हूं आप चाहे तो पाउडर कलर का भी यूज कर सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पे देखे हमारा यह पिंक डो बनके तयार है मैंने यहाँ पे दोनों डो को ले लिया है और अब हम कोई भी एक डो को उठाएंगे और हम इसे इस तरह से लंबा करते हुए इसे हमें rectangle का shape देना है देखे इस तरह से चोकोड शेब देना है देखे इस तरह से और अब हम इसे wrap करेंगे आप इसे wrap करने के लिए कोई भी aluminum foil ले सकते हैं या फिर कोई भी plastic या फिर clean film भी ले सकते हैं और इसे हम इस तरह से wrap कर लेंगे देखे यह तयार हो चुका है और इसी तरह से हम white वाला dough को भी wrap करके तयार कर लेंगे या पर देखे दोनों dough हमने तयार कर लिया है और दोनों का length एक ही जैसा होना चाहिए अब हम इसे fridge में रखेंगे 15-20 मिनट के लिए ताकि यह थोड़ा से सेट हो जाए उसके बाद हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे तो देखे फ्रेंड्स लगवाग 15-20 मिनट के बाद मैंने इसे fridge से निकाल लिया यह थोड़ा सा सेट हो चुका है तो इसका जो wrapper है उसे हम खोल लेते हैं अब हम इसका कटिंग करेंगे हो एक दो को आप तीन भागो में काटें इस तरह से हम पहले दाग लगा लिए उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे डो को कट करने के लिए बिल्कुल साहरा नाइफ ले तो मैं यां पर दूसरा ना miraculous लेकि इस तरह से कट कर रही हूं सय देखिए इस तरह से तो यहां पर मैंने थीन भागो में से कट कर लिया है उप और फेकर हम वाइट वाला डॉको भी प्रेस करकिर ज़र लेंगी इसी तरह से का है है यहां पर मैंने दोनों डो का तिन तिन स्लाइस कर लिया है और हलका हलका हम इस तरह से प्रेस करके इसे फेला लेंगे और अब हम इसे फिर से एसेंबल करेंगे तो यहां पर मैंने एक पहले वाइट स्लाइस लिया है उसके उपर हम फिर से पिंक स्लाइस रखेंगे देखिए इस तरह से प्रेस कर दाथ हरु जाएगा और फिर से हम इसके ऊपर white slice रखेंगे रखेंगे mental रखेंगे और फिर से उपर white में बिच में pink और इसी तरह से हम यह pin Alex just पिंक रखेंगे उसके उपर हम वाइट रखेंगे और फिर से हम इसके उपर पिंक रखेंगे देखे इस तर से दोनों डो को हमें इसी तर से तयार कर लेना है यहाँ पर बनके तयार हो चुका है एक के साइड में वाइड-ी वाइड है और दूसरे के साइड में पेंक-पेंक देखी इस तरसे और हम इसे रैप करेंगे करने से पहले इसे थे को प्लाओं से तो आन की मदद से इस तरह से हल्का सा रोल कर लें ताकिए सारे स्लाइस एक दूसरे साथ बिल्गुल अच्छे से छिपक जाए और बहुत ही हलके हातों से करना है यह थर कि यह तो आफ मिसे रिप कर लेते हैं बिलन से बेल के रैप करके तयार कर लेंगे तो दोनों हमारा यहां पर तयार हो चुका है और अब हम इसे फिर्ट से रखेंगे 15-20 मिनट के लिए फ्रेज में उसके बाद हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे तो चलिए रख देते हैं तो यहां प Hyundai 15 मिनट हो चुके हैं मैंने इसे फिर फिर से निकार लिया है और आवम इसका ₹पर खोल के फिर से इसे प्लेट में रख लेते हैं और यह देखी बिल्कुल अच्छे साइङ से से हो चुका है तो अब हम फिर से इसे स्लाइस में कट करेंगे इसे हमें फिर से तीन स्लाइस में कट करना है पहले हम दाग कर लेते हैं इस तरह से और फिर से हम इसे पतले-पतले इस तरह से स्लाइस में कट करेंगे डेखे इस तरह से और देखे अब इसका कलर इस तरह से आया है बीच में पिंक है और साइट साइट से वाइट इसी तरह से हम इसको भी काट लेते हैं तो यहां पर मैंने दोनों डो को कट कर लिया है तिन-तिन स्लाइस में और यह देखी बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में और अब इसे इस तरह से एसेंबल करेंगे एक पिंक वाला दुन स्लाइस लेंगे और दूसरे अब फिर हम इसके उपर वाइट वाला रखेंगे और फिर से हम इसे pink वाला रखेंगे इसके उपर से देखें ये इस तरह से हो चुका है इसे हम हलका सा प्रेस कर लेते हैं और इसी तरह से हम दूसरा भी तयार कर लेंगे और इसे हम wrap कर लेते हैं फिर से यह हमारा last process है इसका देखें तयार हो चुका है इसे हम रखते थे प्लेट में और दूसरा को भी हम इसी तरह से तयार कर लेते हैं वाइट के उपर पिंक रखेंगे और फिर उपर से वाइट रखेंगे देखें इस तरह से तो यहां पर देखें मैंने दोनों को फिर से तयार कर लिया है और यह बिल्कुल अच्छ से सैट हो चुका है बिल्कुल हाट हो गया है तो हम फिर से понрав खोल के यहां पर प्लेट में ही रख लेते हैं और अब हम इसके इस इस только करेंगे तो फिर से हम knife ले ले लेते हैं और इसका फहले हम side का भाग जो है अनिवेन उसे हम कट करके साइट कर लेते हैं ये इस तरह का तो अच्छा लग रहा है देखने मिए और अबarks जटमेंग करPaई जितना भी आपको फिक्नेस रखना है कुकिज का उस तरह से έपकी से कट कर ले में लगभख हाप इंच की इस तरह से मुटाई में दिखें कितना अच्छा चेकर बोर्ट बना है तो सारा हम इसी तर से कट कर लेते हैं और एक ट्रे में हम रखते जाते हैं इस तरह से कि यहां पर मैं सारे कुकीज को लगा लीते हूं जितना भी ट्रे में आ जाता है और अवन को मैंने प्रिहिट कर लिया है 180 डिग्री पे इसे हम लगबग 15 से 20 मिनट के लिए बेक करेंगे 180 डिग्री पे तो चलिए हम इसे रख लेते हैं देखे फ्रेंड 17 मिनट का लगबग टाइम लगा है और हमारे सारे चेकर बोर्ड कुकी बनके तैयार हो चुके हैं और काफी साइज में भ अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल पे नहें हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो फिर मिलते हैं किसी और भी इसी तरह की नई रेस्पिक साथ तब तक लिए थैंक यू बाई